Hello and welcome my dear students, मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका टीचर एंड आपका दोस्त एंड होस्ट प्रतीक द्विवेदी और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel study for win पर। दोस्तों, आज मैं आपको आपके इस वीडियो में आपके हिंदी के एक नए टॉपिक के बारे में आपको पढ़ाऊंगा, जिस टॉपिक का नाम है लिंग, जिसको इंग्लिश में हम लोग जेंडर भी कहते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लिंग। बच्चों, मैंने इससे पहले अपने दो वीडियोस ऑलरेडी डाल रखे हैं, जिसमें हम लोगों ने दोनों वीडियोस में वाच्य और वाच्य के प्रयोग को डिस्कस किया है। तो दोस्तों, आज मैं ये तीसरा वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ लिंग का, जिसमें हम लोग लिंग या जेंडर से जितने भी क्वेश्चन फंसते हैं, जैसे कि आपको पेपर में दे दिया जाता है, कोई भी एक वर्ड दिया जाएगा और पूछा जाएगा इसमें कौन सा लिंग है, तो बच्चे अक्सर गलत करके आ जाते हैं। वो वर्ड देख के या शब्द को देख के ये पहचान नहीं पाते कि यहाँ पर इस शब्द में या फला फला शब्द में स्त्रीलिंग होगा, पुल्लिंग होगा या कौन सा लिंग होगा, ये बता नहीं पाते। लेकिन आज मैं आपको अपने इस वीडियो में हिंदी भाषा से कोई भी शब्द अगर आपको फंस जाएगा पेपर में और अगर आपसे पूछा जाएगा कि इसमें कौन सा लिंग है, तो आप लोगों को मैं इतने आसान ट्रिक्स के साथ बता दूंगा, समझा दूंगा, पढ़ा दूंगा कि आपको वर्ड को देख के कभी आप गलत नहीं करके आएंगे कि कौन सा शब्द स्त्रीलिंग होगा या पुल्लिंग होगा। तो ठीक है दोस्तों, आप लोग इस पूरे वीडियो में बने रहिए और ट्रिक्स को समझने की कोशिश करिए। बहुत आसान ट्रिक्स हैं, ठीक है, जिससे आप कभी भी आ, किसी भी शब्द में गलती नहीं करेंगे। तो मुझे लगता है कि अब हमें आगे बढ़ना चाहिए और हम लोग अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं डेफिनेशन से, यानी परिभाषा से। तो हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे कि आखिर लिंग होता क्या है, ठीक है। लिंग के आप भेद जानते होंगे, आपने पढ़ा होगा, पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, बट एक्चुअली अगर हम बोले लिंग या जेंडर की डेफिनेशन क्या होती है, उसकी परिभाषा क्या होगी, तो उसको कैसे परिभाषित किया गया है, देखें बच्चों। जिस संज्ञा शब्द से जिस संज्ञा शब्द से व्यक्ति की जाति का पता चलता है, मतलब आसान शब्दों में कहें तो जिन शब्दों से पुरुष की पुरुष जाति या स्त्री जाति का शब्द पता चलता है, मतलब अगर कोई भी संज्ञा शब्द दिया गया होगा तो आपको ये पता उससे चल जाए अगर कि वो पुरुष जाति का शब्द है या स्त्री जाति का शब्द है, तो आप तुरंत ही बता देंगे कि वहाँ पे लिंग का प्रयोग किया गया है। मतलब अगर कोई शब्द दिया है, आप बता रहे हैं इससे हमें पता चल रहा है कि वो पुरुष जाति का है, तो हम बताएंगे वहाँ पे ये पुल्लिंग है। हम बोलेंगे अगर कोई शब्द से पता चल रहा है कि वो स्त्री जाति का है, तो हम बोलेंगे वहाँ पे स्त्रीलिंग है। अब आपको मैं बार बार पुल्लिंग स्त्रीलिंग पुल्लिंग स्त्रीलिंग बता रहा हूँ, तो आप लोग समझ गए होंगे कि लिंग के भेद क्या होने वाले हैं। सबसे पहले एक बार जल्दी से रिवाइज कर लो कि लिंग की डेफिनेशन क्या है। लिंग क्या होता है? जिन संज्ञा शब्दों से या जिस संज्ञा शब्द से व्यक्ति की जाति का पता चलता है, जाति मतलब वो पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का, ये अगर हमें किसी संज्ञा शब्द से पता चले तो हम वहाँ पे उसको बोलते हैं कि वहाँ लिंग है यानी जेंडर है। ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट अपना आगे बढ़ते हैं इसी टॉपिक में, जो कि है हिंदी में लिंग के भेद। बच्चों <clears throat> आपको कई बार पेपर में पूछ दिया जाता है कि हिंदी में लिंग के कितने भेद होते हैं, और ऑप्शन में दे दिया जाता है दो होते हैं, तीन होते हैं, चार होते हैं, या इनमें से कोई नहीं, या पांच होते हैं, छः होते हैं। तो बच्चों बहुत से लोग इसमें कॉमन क्या आंसर लगा के आते हैं, तीन, जबकि बच्चों हिंदी में लिंग के भेद सिर्फ और सिर्फ दो होते हैं, जबकि तीन कहाँ होते हैं, तीन होते हैं संस्कृत में, और हिंदी में क्या होते हैं, दो। ठीक है, और उन दोनों के नाम क्या हैं? फर्स्ट है, पहला भेद है लिंग का पुल्लिंग, और दूसरा है स्त्रीलिंग। अर्थात आप समझ गए होंगे आप लोग पुल्लिंग क्या होता है। जिन शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है वो पुल्लिंग, और जिन शब्दों से स्त्री जाति का बोध होता है वो स्त्रीलिंग होते हैं। ठीक है ना बच्चों, अब हम लोग इन्हीं में से ट्रिक्स के माध्यम से पढ़ेंगे कि पुल्लिंग शब्द कैसे हम पता लगाएंगे, कौन-कौन से शब्द पुल्लिंग में आते हैं और कौन-कौन से शब्द स्त्रीलिंग में। ये जो अक्सर पूछे जाते हैं, घुमा फिरा के पूछेंगे और आपको फंसाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको अभी मैं याद करा दूंगा ट्रिक्स के माध्यम से कि कैसे हम लोग पता लगाएं कि शब्द स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। ठीक है सब बच्चों, तो हम लोग सबसे पहले ये पढ़ते हैं कि आखिर पुल्लिंग क्या होता है। पुल्लिंग के बारे में मैं डिफाइन कर दूं तो मैंने आपको बताया था कि जिन शब्दों से हमें पता चले कि वो शब्द पुरुष जाति का बोध करा रहा है तो पुल्लिंग होगा। ठीक है, तो अब पुल्लिंग में कौन-कौन से नाम आते हैं या कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, कौन से शब्द होंगे जो पुल्लिंग में आएंगे। तो सबसे पहला हम लोग पढ़ते हैं कि सभी पदों के नाम। ये देखिए आपका जो डार्क कर रखा है मैंने पदों के नाम, ठीक। नोट्स भी मैंने खुद के बनाए हुए हैं, तो उसमें नोट्स को भी मैंने इस तरीके से बनाया है कि अगर आपको नोट्स चाहिए हो तो आप डायरेक्ट नोट्स देख के भी एक बार वीडियो देख लो और नोट्स अवेलेबल करा दूंगा। नोट्स देख के आप तुरंत समझ जाएंगे कि मुझे क्या-क्या पढ़ना है। ठीक, तो आप सबसे पहले देखें सभी पदों के नाम। पदों मतलब पोस्ट, पोस्ट जो होती हैं ना, जितनी भी पोस्ट होती हैं, जैसे कि प्रधानमंत्री और chief minister, CM, doctors, clerk, ये सारी पोस्ट जहाँ पे भी लिखी होंगी ना, जैसे शब्द आ जाए क्लर्क, डॉक्टर, प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री, ये सभी पदों के नाम जो हैं वो पुल्लिंग में आएंगे। ठीक है, जैसे लिखा है कहीं भी डॉक्टर लिखा है, क्लर्क लिखा है, मैनेजर लिखा है, ये सभी अगर कहीं भी लिखा है और पूछे यहाँ पे इस, इस शब्द में स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, तो आप तुरंत बताएंगे अरे ये तो सर ने बताया था कि ये पदों के नाम तो पुल्लिंग में आते हैं, तो तुरंत आप पुल्लिंग ठोक के आ जाएंगे। क्या ठोकेंगे? पुल्लिंग। ठीक। <clears throat> दूसरा पुल्लिंग का एक एग्जाम्पल है कि पुल्लिंग में सभी पेड़ों के नाम भी पुल्लिंग में आते हैं। पेड़, जैसे जितने भी पेड़ आएंगे, अशोक का पेड़, नीम का पेड़, देवदार का पेड़, अशोक, देवदार, नीम, है ना, जितने भी पेड़ आते हैं ये सभी पुल्लिंग होते हैं। और आप यहाँ भी देखिए कि जैसे हम बोलें कि वहाँ, आप नीम का ही एग्जाम्पल ले लो, तो हम लोग बोलते भी है ना कि वहाँ नीम का पेड़ लगा है, ये तो नहीं बोलते हैं कि ना वहाँ नीम का पेड़ लगी है। अब जब हम वहाँ बोल रहे हैं लगा, तो वहाँ देख के ही आपको समझ में आ रहा होगा कि लगा शब्द आ रहा है यानी पुल्लिंग है। और मैंने आपको बता भी दिया है कि जब भी कहीं पे भी पेड़ों के नाम आ जाएंगे, तो पेड़ों के नाम जब भी आएंगे तो वहाँ पे आप तुरंत क्या ठोक के आएंगे, सीधे सीधे पुल्लिंग। ओके, अब थर्ड नंबर पे आता है सभी देशों के नाम। सभी देशों के नाम, तो सभी देश, जितने भी देश हैं, जैसे कि भारत, चीन, अमेरिका, इटली, ये सभी किस में आएंगे, पुल्लिंग में। ठीक है, अभी आपको देखने में लग रहा होगा कि ये जो इटली लिखा हुआ है, कभी कभार बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि इटली शब्द आया है तो इटली लिखा है, ये देश का नाम है, लेकिन आपको ये हल्का सा ई वर्ड लास्ट में कुछ साउंड हो रहा होगा ना कि ई, तो आप स्त्रीलिंग में ठोक के आ जाएंगे, तो स्त्रीलिंग वहाँ गलत हो जाएगा, क्योंकि इटली एक देश का नाम है। और सर ने बताया था, क्या सोचोगे वहाँ कि सर ने क्या बताया था, सभी देशों के नाम पुल्लिंग में आते हैं। तो जितने भारत, चीन हो, अमेरिका हो या इटली, ये सभी देशों के नाम हैं और देशों के नाम आएंगे पुल्लिंग में। ठीक है ना। अब आगे देखते हैं सभी ग्रहों या तारों के नाम, ग्रहों के नाम या तारों के नाम, ये भी किस में आएंगे, पुल्लिंग में आएंगे। अब देखो एग्जाम्पल में आपके लिखे हैं सूर्य, शनि, मंगल, बृहस्पति, ये देखिए ग्रहों के नाम हैं और सूर्य एक तारा है, तो हम क्या बोलेंगे, ये सभी पुल्लिंग शब्द हैं। ठीक है, भले ही आपको कितना भी स्त्रीलिंग जैसा दिखता हो, लेकिन वहाँ पे आपका वो होगा पुल्लिंग ही। ओके, अब पुल्लिंग का एक और एग्जाम्पल देखते हैं कहाँ से। जितने भी महीने आते हैं दोस्तों, महीने, सभी महीने हमारे पुल्लिंग में आएंगे। महीने जैसे चैत, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, इवन आपको जनवरी फरवरी भी दे दिया जाए, ठीक है। अब मई लिखा है तो वो भी मई का महीना आता है, ये तो नहीं कहते कि अब मई का महीना आती है, या अब बोलते हैं अगला महीना मई का महीना आएगा, ठीक है। तो आप ये तो नहीं बोलोगे आगे अपना मई का महीना आने वाला आएगी या आने वाला है, ऐसे ही बोलेंगे ना, आने वाला है, आने वाली है तो नहीं बोलेंगे मई का महीना। तो सभी महीनों के नाम भी किस में आएंगे, पुल्लिंग में। पुल्लिंग मतलब पी, ठीक है। तो आप लोगों ने यहाँ समझ लिया होगा। तो इसके बाद और भी हैं थोड़े से, देख लीजिए कि सभी द्रव, जो हम द्रव पीते हैं ना, लिक्विड्स, वो भी पुल्लिंग में आते हैं, जैसे कि लिखा है पानी। सभी धातुएं, धातु यानी मेटल्स, जैसे लोहा, ठीक, एल्यूमिनियम, तांबा, ये भी पुल्लिंग में आएंगे। सभी रत्न, जो रत्न होते हैं ना, आभूषण, ज्वेलरी, ये भी पुल्लिंग में आते हैं, जैसे कि सोना। अब मैं आपको यहाँ एक एक्सेप्शन बता दूं। एक्सेप्शन मतलब है कि वो नाम जो रत्न होके भी पुल्लिंग नहीं होगा वो है चांदी। चांदी, चांदी। अब बोले चांदी शब्द आया है और आप बोलेंगे सर ने तो बताया था सभी रत्न पुल्लिंग होते हैं, तो मैं आपको इनके अपवाद भी बता देता हूं साथ में कि चांदी एक ऐसा रत्न है जो कि स्त्रीलिंग में आएगा। ठीक है, वैसे सभी रत्न अपने पुल्लिंग में आते हैं, लेकिन चांदी किस में आएगा? चांदी होगा स्त्रीलिंग। ओके, और बाकी सारी, बाकी सारे रत्न क्या होंगे? पुल्लिंग होंगे। और फिर लास्ट में आता है शरीर के जितने भी अंग हैं, वो शरीर के अंगों के नाम, शरीर के पार्ट्स के नाम, ये भी पुल्लिंग में आते हैं। जैसे मैं बोलूँ हाथ, जैसे मुंह, जैसे पैर, जैसे दांत, जैसे कान, बाल, ये सभी के सभी पुल्लिंग में होंगे। ठीक है, तो द्रव पीने वाली चीज़ें, धातुएं, रत्न, शरीर के पार्ट, शरीर के अंग, ये सभी भी हमारे पुल्लिंग में आएंगे। ठीक है, अब हम बात आगे बढ़ते हैं। पर्वतों के नाम, पर्वत जैसे हिमालय, रॉकी, ये पर्वतों के नाम भी आपके पुल्लिंग में आएंगे। कोई भी पर्वत का नाम दे दिया जाएगा, जैसे लिखा होगा हिमालय, हिमालय शब्द स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग, तो आप ये कंफ्यूज मत होना, आप तुरंत ही बोलोगे कि हिमालय तो सर ने बताया था कि पुल्लिंग होता है, ठीक, तो हम लोग पुल्लिंग में लगा के आ जाएंगे। और वैसे भी लास्ट में जब ये वीडियो मैं स्त्रीलिंग और पुल्लिंग समझा दूंगा ना, उसके बाद एक लास्ट में जो ट्रिक बताऊंगा बच्चों, वो तो आपकी किसी भी शब्द पे लागू कर देना आप। आपको ये याद ना हो कि धातु किस में आएगी, पुल्लिंग में कि स्त्रीलिंग में, ये याद ना आए, लेकिन हम मैं आपको बताऊंगा कि लोहा शब्द लिखा है, स्त्रीलिंग होगा या पुल्लिंग, इसके इसको स्त्रीलिंग या पुल्लिंग ढूंढने के लिए बहुत आसान ट्रिक बताऊंगा, चुटकी बजाते ही आप समझ जाओगे। भले ही आपको याद ना रहे कि कोई भी शरीर का अंग जो है पुल्लिंग में आता है या स्त्रीलिंग में, ये भूल जाना आप वहाँ पे, लेकिन जो ट्रिक लास्ट में बताऊंगा वो याद रखना। वैसे तो आपको ये याद रखना चाहिए कि शरीर के अंग भी पुल्लिंग होंगे, रत्न पुल्लिंग है, धातु पुल्लिंग है, द्रव पुल्लिंग है, पर्वतों के नाम पुल्लिंग हैं। उसी तरीके से जो महीनों के नाम हैं, ग्रह हैं, तारे हैं, देशों के नाम हैं, पेड़ के जितने भी नाम होते हैं और पदों के नाम, ये पदों के नाम भी आपके पुल्लिंग में आएंगे। तो आपने देख लिया होगा पदों के नाम, पेड़ों के नाम, देशों के नाम, ग्रहों या तारों के नाम, महीनों के नाम और द्रव, धातु, रत्न, शरीर के अंग, पर्वतों के नाम, ये सब किसमें आ रहे हैं? पुल्लिंग में आएंगे।
ठीक है, अभी हमने पुल्लिंग पढ़ा, अब हम पढ़ते हैं कि स्त्रीलिंग क्या होता है। तो स्त्रीलिंग जैसे ही हम लोग पढ़ लेंगे, ख़त्म कर लेंगे, फिर मैं आपको सबसे आसान चुटकी बजाने वाली ट्रिक बता दूंगा कि चुटकी बजाते ही आप शब्द को देख के पहचानेंगे कि शब्द पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग, तो वो लास्ट में बताऊंगा मैं। ठीक, पहले तो आप ये ट्रिक्स भी याद करो, क्योंकि ये ट्रिक्स हैं बेस, और वो तो चुटकी बजाते ही हम किसी में समझ लेंगे कि, लेकिन फिर भी हमें बेस पता होना चाहिए, और जब बेस क्लियर है तो हर चीज़ आसान है। ठीक, तो अब हम शुरू करते हैं स्त्रीलिंग। ठीक, तो स्त्रीलिंग क्या होता है? सबसे पहले स्त्रीलिंग की डेफिनेशन। स्त्रीलिंग, जिन संज्ञा शब्दों से हमें यह पता चलता है कि वो शब्द स्त्री जाति का बोध कराए। जैसे हम कोई भी चीज़ देखते हैं, जैसे हम लोग कहते हैं रोटी, तो रोटी हमें खाना है ना, रोटी खानी है कि खाना है, तो रोटी खानी है। ठीक, गंगा बहती है, तो बहता तो नहीं बोलेंगे। तो यहाँ से हम उन शब्दों को देख के अगर ये पता लगा लें कि वो स्त्री जाति का बोध कर रहे हैं, तो वो शब्द अपने आप ही स्त्रीलिंग हो जाएंगे। तो स्त्रीलिंग की डेफिनेशन समझ में आ गई होगी। जिन संज्ञा शब्दों से हमें पता चलता है कि वो स्त्री जाति के हैं, वो शब्द कहलाएंगे स्त्रीलिंग। अब कौन-कौन से शब्द स्त्रीलिंग में आ सकते हैं, कुछ कॉमन चीज़ें। तो पहली, खाने की जितनी भी चीज़ें होती हैं वो, जैसे रोटी, खीर। अब हम क्या बोलते हैं कि हमें खीर खानी है, मुझे खीर खानी है। आप ये नहीं बोलते हैं कि मुझे खीर खाना है। जब आप ये बोल रहे हैं अगर खाना है तो आप गलत बोल रहे हैं बच्चों, आपको बोलना है मुझे खीर खानी है। और आप ऐसे भी आ सकते हैं, खाने और पीने की जितनी भी चीज़ें होती, खाने की जितनी भी चीज़ें होंगी, जैसे रोटी, खीर होगा, ये सब चीज़ें, घी, ये सभी हमारे किस में आते हैं, अच्छा स्त्रीलिंग में आएंगे। इसके बाद आता है नदियों के नाम। जितनी भी नदियां हैं, नदियां सारी स्त्रीलिंग में आएंगी, जैसे गंगा नदी, यमुना नदी, नर्मदा नदी, गोदावरी नदी। ये हम क्या बोलेंगे, गंगा बहती है, यमुना बहती है, नर्मदा बहती है, गोदावरी गोदावरी बहती है। तो ये सभी नदियां जो हैं ये स्त्रीलिंग में आएंगी। लेकिन यहाँ नदियों में भी एक अपवाद जुड़ा है जो पुल्लिंग में आएगा। मैं दो नाम दे रहा हूँ नदियों के जो पुल्लिंग में लिखे जाते हैं हमेशा, और हमेशा यही पूछे जाते हैं। आपको बोल दिया गंगा स्त्रीलिंग या पुल्लिंग, तो आप कहोगे सर ने बताया था ये नदियों के नाम स्त्रीलिंग में आते हैं, तो हम बोलेंगे गंगा स्त्रीलिंग है। बट आप गंगा नदी को स्त्रीलिंग ठोक दोगे सही है, बट जो अभी मैं बता रहा हूँ वो भी नदी का नाम होगा। जैसे नदी का नाम है ब्रह्मपुत्र, ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी अपवाद में आएगी, वो पुल्लिंग होता है। ओके, पुल्लिंग शब्द है ब्रह्मपुत्र, क्योंकि आप पुत्र से ही समझ सकते हैं, पुत्र लगा है ना वो पुल्लिंग में आता है, और ब्रह्मपुत्र नदी भी अपवाद के तौर पे स्त्रीलिंग में ना होके पुल्लिंग में आती है। दूसरा एक और छोटी सी नदी है, मैं बोल लिख देता हूँ छोटा सा, सिंधु नदी।
सिंधु नदी, ठीक है, ये सिंधु नदी किसमें आएगी? ये भी पुल्लिंग में आएगी। आप ना तो स्त्री मत लगा के आ जाना दोस्तों वहाँ पे, ठीक है। तो खाने पीने की चीज़ों के नाम, नदियों के नाम, तीसरा है भाषाओं के नाम। सारी भाषाएं भी हमारी स्त्रीलिंग में आती हैं, जैसे भाषाएं हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, फारसी, अरबी, जितनी भी भाषाएं हैं आप लिखेंगे वो सभी भाषाएं स्त्रीलिंग में आती हैं। ठीक, अब नेक्स्ट स्त्रीलिंग को पहचानने का तरीका, जब शब्द के अंत में ई आ जाए, जहां भी ई लगा होगा, बड़ी ई की मात्रा, तो हम समझ जाएंगे कि वो शब्द स्त्रीलिंग है। जैसे करनी, कथनी, कहानी, चटाई, पढ़ाई, पिटाई, रजाई, ये सब हम क्या बोलेंगे? ये सभी के सभी स्त्रीलिंग में आएंगे, स्त्रीलिंग एस। ओके, तो ई शब्द का लगना मतलब है स्त्रीलिंग। और फिर देखें कि जिन शब्दों के अंत में हट या वट ये भी लगा हो ना, तो वो भी स्त्रीलिंग में आएंगे। जैसे कि एग्जाम्पल देखिए आप, चिकनाहट, घबराहट, मुस्कुराहट, इनमें सब में हट लगा है, ये किस में आएंगे? स्त्रीलिंग में। ठीक, अब फिर थकावट, लिखावट, बनावट, इन शब्दों में क्या लगा है? वट, तो ये शब्द किस में आएंगे? स्त्रीलिंग में। तो ये दो ट्रिक भी स्त्रीलिंग की पहचान लो कि लास्ट में शब्द के अंत में बड़ी की मात्रा हो या लास्ट में हट और वट लगा हो, तो ये शब्द भी स्त्रीलिंग में आएंगे। तो स्त्रीलिंग पहचानने के क्या तरीके मैंने बताया आपको। सबसे पहले आ, खाने की चीज़ें, नदियों के नाम, भाषाएं, और लास्ट शब्द के अंत में बड़ी ई की मात्रा का आना और शब्द के अंत में हट और वट का आना, ये सभी आपको शब्द का स्त्रीलिंग बताते हैं। ये बताते हैं कि शब्द स्त्रीलिंग से लिया गया है। ठीक है बच्चों, तो अब मैंने आपसे ये बोला था थोड़ी देर में, अभी आपको बहुत सारे स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्द समझ में आ गए होंगे, लेकिन मैंने आपको बोला था लास्ट में कि मैं आपको एक बहुत सिंपल ट्रिक बताऊंगा जिसमें आप चुटकी बजाते ही समझ जाएंगे कि शब्द स्त्रीलिंग का है या पुल्लिंग का है। तो अब समय आ गया है कि हम लोग उसी ट्रिक पे बढ़ते हैं। हाँ, तो क्या है वो हमारी ट्रिक जिनमें हम चुटकी बजाते ही सॉल्व कर देंगे? किसी भी क्वेश्चन में स्त्रीलिंग या पुल्लिंग पूछा जाए तो हम कैसे बताएंगे? शब्द के अंत में जब शब्द हो ना, तो आप शब्द में मेरा या मेरी लगाइए, मेरा या मेरी, ठीक है, मेरा या मेरी लगा लीजिए, आपको पता चल जाएगा। जैसे मैंने एक शब्द दे दिया आपको कार, तो आप कार में क्या बोलोगे? जैसे शब्द लिखा है कार, तो आप क्या बोलोगे? मेरा कार या मेरी कार? आप बोलोगे मेरा कार कैसा लग रहा है सुनने में, थोड़ा अच्छा लग रहा है, या मेरी कार अच्छा लग रहा है, तो आप तुरंत बोलोगे कि यहाँ पे मेरी कार कार जो है वो कार के साथ मैं मेरी लगाऊं तो ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अगर मेरी शब्द लगा के समझ में आ रहा है तो आप तुरंत बोलेंगे स्त्रीलिंग है, और मेरा जहाँ लग के समझ सही लग रहा है आपको तो वहाँ पुल्लिंग है, ठीक है, ओके। और दूसरा, किसी भी शब्द में आप अच्छा या अच्छी लगा के देख लो। जब मेरा मेरी से ना समझ में आए तो अच्छा या अच्छी लगा लेना, मेरा मेरी अच्छा अच्छी, तो अच्छा मतलब पुल्लिंग, अच्छा के जगह अच्छी से समझ में आ रहा है आपको तो स्त्रीलिंग, ठीक है। अभी बहुत सारे शब्द आएंगे जिनमें मैं आपको मेरा मेरी अच्छा अच्छी लगा के दिखाऊंगा कि ये स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है बच्चों, ठीक। चलो मैं एक एग्जाम्पल आपको बोलता हूँ, बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है। जैसे मैं बोलता हूँ कवि, आप तुरंत ही लिखेंगे कि शब्द है हमारा कवि, ठीक है। तो आप वहाँ पे मेरा मेरी लगाएं तो पुल्लिंग स्त्रीलिंग का पता चल जाएगा। अगर उससे ना समझ में आए तो और ज़्यादा डिटेल में जाना है, अच्छा अच्छी लगा लेना। चलो आप बोलो, मेरे साथ बोलो, मेरा कवि, ठीक है, ये तो सही समझ में आता है। आप बोलो मेरी कवि, तो ये गलत समझ में आता है। तो कवि यहाँ से आपको क्या समझ में आ रहा है, पुल्लिंग है, ठीक। उसी तरीके से आप दोबारा से देखो, कवि, कवि में लगाओ अच्छा कवि और अच्छी कवि, तो अच्छा कवि तो समझ में आ रहा है, लेकिन अच्छी कवि हमारा गलत तरीके से थोड़ा उसका साउंड गलत आ रहा है। तो अच्छा मतलब पुल्लिंग, यहाँ मेरा मतलब पुल्लिंग था, यहाँ अच्छा मतलब भी पुल्लिंग है, तो कवि हमारा घूम फिर के पुल्लिंग आ रहा है। तो मेरा मेरी और अच्छा अच्छी, जब आपको शब्द में मेरा लगा के ज़्यादा अच्छा सम, समझ में आ रहा है कि मेरा, किसी भी शब्द में मेरा लगाओ वहाँ से समझ में आ रहा है तो पुल्लिंग हो जाएगा। अगर मेरी लगा के वो शब्द बन रहा है सही तो स्त्रीलिंग बना देना। इन दोनों से ना बने तो आप अच्छा लगाओ और अच्छी लगाओ, ठीक है। शब्द के अंत में लगा देना अच्छा है। जैसे मैं बोलूँ कि जैसे ये शीशा जिसमें हम लोग शक्ल देखते हैं ना हमने अपनी, अच्छा पंखा एक ले लेते हैं उदाहरण, पंखा, पंखा को मेरा और मेरी और अच्छा और अच्छी से लगा के देख लो एक और, और जल्दी से ये ट्रिक खत्म हो जाएगी, चुटकी बजाने वाली ट्रिक जो मैंने बोली थी। आप बोलोगे पंखा, ठीक। अब पंखा में आप मेरा लगाओ तो आप बोलोगे मेरा पंखा, ठीक। तो मेरा पंखा तो सूट कर रहा है, बट आप यहीं बोलो मेरी पंखा, मेरी लगाओ, मेरी पंखा क्या इसमें सही लग रहा है? तो मेरी पंखा क्या चीज़ होती है भाई? मेरी पंखा तो कुछ होता ही नहीं है। मेरा पंखा ज़्यादा अच्छा है, तो मेरा पंखा लगाने पे अच्छा आ रहा है, तो हम बोलेंगे कि ये मेरा पंखा है, तो बोलेंगे कि पंखा शब्द पुल्लिंग है। ओके, अब अच्छा अच्छी लगाओ तो बोलेंगे अच्छा पंखा, अच्छी पंखा, ये पंखा अच्छा है, ये पंखा अच्छी है, तो हम बोलेंगे अच्छा वर्ड जो है इसमें सूट कर रहा है, तो बोलेंगे कि पंखा पुल्लिंग है। क्लियर? अगर मुझे लगता है आपको ये शब्द, जितनी भी मैंने ट्रिक्स बताई थी आपको पुल्लिंग पहचानने के लिए, पुल्लिंग में आपका क्या-क्या होना चाहिए, एक बार मैं यहीं से बोल देता हूँ बिना देखे। पुल्लिंग में सारे पदों के नाम, पेड़ों के नाम, देशों के नाम, ग्रहों और तारों के नाम, महीनों के नाम, द्रव, धातु, रत्न और शरीर के अंग और पर्वतों के नाम, ये सारे के सारे पुल्लिंग में आते थे। और स्त्रीलिंग में खाने पीने की चीज़ें, नदियों के नाम, भाषाओं के नाम, ये स्त्रीलिंग में आ रहे थे। और नदियों के नाम में मैंने बोला था ब्रह्मपुत्र और सिंधु दो नदियां पुल्लिंग में आएंगी। लेकिन आपको ये याद करने के साथ साथ मेरी जो ये अभी मैंने लेटेस्ट ट्रिक बताई हैं दो, के शब्द के में आप मेरा या मेरी लगाओ, मेरा से आपको अच्छा लग रहा है वो शब्द बोलना तो आप पुल्लिंग बना देंगे वो शब्द को, मेरी लगा के शब्द अच्छा लग रहा है तो आप शब्द को बोलेंगे स्त्रीलिंग है। इन दोनों से भी ना आए तो आप अच्छा या अच्छी लगाइए। अच्छा लगा के अगर शब्द अच्छा लग रहा है आपको तो आप बोलेंगे कि वो पुल्लिंग है, और अच्छी लगा के अगर आपको शब्द में ज़्यादा अच्छा समझ में आ रहा है तो आप अच्छी लगा के समझ में आए तो स्त्रीलिंग ठोक देना। तो मुझे लगता है कि अभी आपको ये पूरी की पूरी ट्रिक समझ में आ गई होंगी। अब ट्रिक समझ में आ गई, और मैं हमेशा कहता हूँ कि किसी भी टॉपिक को समझने के साथ अगर उसको एग्जाम्पल्स में ज़्यादा समझेंगे तो ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो चलिए अब हम लोग एग्जाम्पल्स को समझते हैं, ठीक है बच्चों। <clears throat> तो एग्जाम्पल समझते हैं। पहला एग्जाम्पल देखिए आप, पहला एग्जाम्पल क्या लिखा है, कलम। अब यहाँ पे आप, मैंने आपको सीधे सीधे बताया था ना ट्रिक, मेरा मेरी, अच्छा अच्छी। अब यहाँ पे आप क्या बोलोगे, मेरा कलम और मेरी कलम। क्या बोलोगे बच्चों, मेरा कलम या मेरी कलम। मेरा कलम गलत, ठीक है, मेरी कलम मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, स्त्रीलिंग को मैं एस से डिनोट कराऊंगा, पुल्लिंग को पी से डिनोट कराऊंगा। तो मेरा कलम अच्छा सूट नहीं कर रहा, लेकिन मेरी कलम ज़्यादा अच्छा सूट कर रहा है, तो कलम वर्ड में हम बोलेंगे ये मेरी से ज़्यादा अच्छा लग रहा है, वो हम स्त्रीलिंग लगा देंगे, तो कलम शब्द हमारा स्त्रीलिंग है। दूसरा, अच्छा अच्छी लगा के भी देख लो, अच्छा कलम या अच्छी कलम, तो आप बोलोगे ये कलम अच्छा है या ये कलम अच्छी है, तो तब आपको अच्छी वहाँ ज़्यादा सही लगेगा, आप वहाँ भी स्त्रीलिंग बोलेंगे। इसी तरीके से हम लोग बोलेंगे भूख, भूख क्या है, मेरा भूख या मेरी भूख। अब आप कह रहे होंगे यहाँ मेरी भूख ज़्यादा अच्छा बैठ रहा है सर जी, तो हम तो यहाँ पे स्त्रीलिंग ही लगाएंगे, ठीक, तो बिल्कुल सही लगाएंगे आप। अच्छा भूख या अच्छी भूख, उसे अच्छी भूख लगती है या उसे अच्छा भूख लगती है, तो अच्छी भूख लगती है, इसलिए हम स्त्रीलिंग में इसको लगाएंगे। चलिए अब हम देखेंगे फिर से तीन एग्जाम्पल। पहला ग्लास, ग्लास देखेंगे तो बच्चों ग्लास कैसा एग्जाम्पल है, ग्लास जो है मेरा ग्लास या मेरी ग्लास, तो बोलेंगे यहाँ मेरा ग्लास या अच्छा ग्लास, दोनों ही सूट कर रहे हैं, तो हम बोलेंगे ये पुल्लिंग है, ठीक। अब आय, मेरा आय या मेरी आय, तो बोलेंगे यहाँ तो मेरा आय नहीं मेरी आय, ये बिल्कुल सही लग रहा है, तो यहाँ हम क्या बोलेंगे, आय कैसा है, स्त्रीलिंग। व्यय, मेरा व्यय या मेरी व्यय, तो हम बोलेंगे यहाँ पे तो मेरा व्यय ज़्यादा अच्छा बैठ रहा है, मतलब व्यय मतलब होता है खर्चा, ठीक, तो व्यय स्त्रीलिंग में ज़्यादा अच्छा बैठेगा, मेरी व्यय या मेरी आ, अच्छी व्यय, ए मेरा व्यय, मैं दोबारा से बोलता हूँ, मैं भी कंफ्यूज हो गया एकदम से जल्दी जल्दी पढ़ाते पढ़ाते। तो आय तो मेरी आय हो गया स्त्रीलिंग, व्यय मेरा व्यय ये हो जाएगा आपका पुल्लिंग, ओके, अच्छा व्यय मेरा व्यय पुल्लिंग, ठीक। अब हम और एग्जाम्पल्स की तरफ बढ़ते हैं। मेज, कवि, दरवाज़ा। अभी मैंने आपको कवि के बारे में बताया था, तो फिर से आ गया है, दोबारा देख लेंगे। मेज, आप बोल के देखो, मेरा मेज, मेरी मेज, तो मेज जो है या अच्छा मेज, अच्छी मेज, मेज आपको यहाँ पे मेरा और अच्छा से ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो आप यहाँ अगर नहीं भी हो रहा हो तो मेज जो है पुल्लिंग में ही लगा के आइएगा, गलत मत करके आइएगा। कवि, मेरा कवि, अच्छा कवि, दोनों अच्छे लग रहे हैं आपको। मेरी कवि, अच्छी कवि, ये दोनों ही गलत लग रहे हैं। तो मेरा और अच्छा दोनों से ये बन रहा है, तो हम इसको भी पुल्लिंग में लगाएंगे। दरवाज़ा, दरवाज़ा कैसा है भैया? दरवाज़ा तो अच्छा है, और ये मेरा दरवाज़ा है। अच्छी दरवाज़ा और मेरी दरवाज़ा नहीं हो सकता, इसलिए ये भी पुल्लिंग में लगा के आएंगे। कुछ और एग्जाम्पल्स देख लीजिए बच्चों, हमेशा पेपरों में पूछे जाते हैं ये और बच्चे गलत करके आ जाते हैं। जहाज, मेरा जहाज, तो हम क्या बोलेंगे? जहाज क्या होगा? पुल्लिंग। पंखा, मेरा पंखा, मेरी पंखा, मेरा पंखा, तो पुल्लिंग। साड़ी, मेरा साड़ी या मेरी साड़ी, बोलेंगे मेरी साड़ी, इसलिए स्त्रीलिंग। ठीक है, तो मेरा मेरी से आपको बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा। ठीक, सोमवार, बच्चों मैं वहाँ आपको ये पुल्लिंग में ये बताना भूल गया था कि जैसे महीनों के नाम पुल्लिंग में आते हैं, ऐसे दिनों के नाम भी हम लोग पुल्लिंग में गिनते हैं। ठीक है, तो सोमवार आपको अगर वहाँ याद है कि महीनों दिनों के नाम भी पुल्लिंग में आएंगे, तो आप यहाँ सीधे सीधे पुल्लिंग लगाएंगे, नहीं तो आप ऐसे बोलेंगे मेरा सोमवार, मेरी सोमवार, इससे अच्छा नहीं समझ में आएगा, तो आप लगाएंगे अच्छा और अच्छी, अच्छा सोमवार, अच्छी सोमवार। आज का सोमवार तो मेरे लिए बहुत ही अच्छा है। अब दूसरा, आज का सोमवार मेरे लिए बहुत अच्छी है, तो अच्छी तो सही समझ में नहीं आ रहा है, आज का सोमवार मेरे लिए अच्छा है। अब अच्छा से समझ में आ रहा है तो आप क्या लगाएंगे यहाँ? पुल्लिंग। और वैसे भी दिनों के नाम पुल्लिंग में आते हैं। सीसा, मेरा सीसा, मेरी सीसा, अच्छा सीसा, अच्छी सीसा, तो मेरा सीसा और अच्छा सीसा दोनों सही बैठ रहे हैं, तो पुल्लिंग ठोक दो जल्दी। हिमालय, हिमालय पर्वतों के नाम मैंने बोला था पहले ही पुल्लिंग में आएंगे, तो आप पुल्लिंग यहाँ से ठोक सकते हैं, नहीं तो आप मेरा हिमालय मेरी हिमालय करके भी देख सकते थे, अच्छा हिमालय अच्छी हिमालय करके भी देख सकते थे, तब भी वो पुल्लिंग ही आता। अब आता है भारत, देशों के नाम पुल्लिंग में आते हैं, सीधे ठोक दो। धड़कन, अब धड़कन तो सर ने कोई ट्रिक बताई नहीं थी, लेकिन सर ने एक ट्रिक बताई थी, मेरा धड़कन मेरी धड़कन, तो यहाँ मेरी धड़कन से सूट कर रहा है, तो मेरी धड़कन हम लोग स्त्रीलिंग में बोलेंगे। ठीक है, महुआ, ये शब्द मुझे थोड़ा ऊपर करना पड़ेगा, महुआ। अब महुआ में आप मेरा मेरी अच्छा अच्छी लगाएं तो मेरा महुआ और अच्छा महुआ सूट बैठेगा, यहाँ पे भी आपका पुल्लिंग हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद लिखा है परिवार, तो मेरा परिवार मेरी परिवार, तो यहाँ मेरा ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अच्छा परिवार या अच्छी परिवार, आप लोगों ने सुना होगा एक डायलॉग बहुत फेमस है हमारी इंडिया में, छोटा परिवार और सुखी परिवार, तो छोटा परिवार सुखी परिवार, बड़ा परिवार तो बेकार परिवार। ठीक है, परिवार बेकार नहीं होता है, बस ये है कि चीज़ें जो ज़रूरत की होती हैं, जैसे ज़्यादा जब जनसंख्या ज़्यादा बढ़ जाती है तो वहाँ चीज़ें थोड़ी थोड़ी हो जाती हैं, थोड़ी थोड़ी मिलने लगती हैं। तो ये मैं नहीं कहूँगा कि बड़ा परिवार तो बेकार परिवार, बट फिर भी जनसंख्या कंट्रोल में होनी चाहिए। लेकिन फिर भी आते हैं हम घूम फिर के परिवार की तरफ। तो परिवार, मेरा परिवार है, अच्छा परिवार है, सीधे पुल्लिंग। आप सभी का परिवार अच्छा परिवार है, पुल्लिंग लगाइए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, सोना, तांबा, खिलौना। चलिए अब देखते हैं सोना। सोना तो भैया यहाँ पे आपका एक गहना है, एक ज्वेलरी है, और मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो जितने भी रत्न हैं वो किस में आएंगे, पुल्लिंग में। किसको छोड़ के? चांदी को छोड़ के, ठीक। तांबा, तांबा एक धातु है, ठीक, और वैसे भी मेरा तांबा, मेरी तांबा, मेरा ही सूट करेगा, अच्छा तांबा भी सूट करेगा, और धातु आपकी वैसे भी पुल्लिंग में आती है तो पुल्लिंग ठोक देंगे। खिलौना बोलेंगे तो मेरे साथ बोलिए, मेरा खिलौना या मेरी खिलौना। बोलो सर जी मेरा खिलौना ज़्यादा अच्छा है, अच्छा खिलौना या अच्छी खिलौना, अच्छा खिलौना यहाँ भी सूट कर रहा है तो पुल्लिंग, ठीक है। जल्दी से आगे बढ़ते हैं और वीडियो ख़त्म होने वाला है, इसलिए जल्दी से देखेंगे हम लोग। अधिकारी, ठीक है, अधिकारी, मेरा अधिकारी, बड़ा अधिकारी, अच्छा अधिकारी, पुल्लिंग। मछली, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। तो जल्दी से देखो बच्चों, मेरा मछली मेरी मछली, तो यहाँ स्त्रीलिंग मेरी से ज़्यादा अच्छा लग रहा है, और वैसे भी अच्छा मछली अच्छी मछली, तो तब भी अच्छी ही आ रहा है, तो स्त्रीलिंग हो जाएगी मछली। अब हम बात करते हैं, आगे बढ़ेंगे तो हमारे किताब, किताब क्या है, मेरा किताब या मेरी किताब, तो आप बोलोगे मेरी किताब, इसलिए स्त्रीलिंग। अच्छी किताब स्त्रीलिंग, ठीक है। तो दोस्तों अभी हमें और भी एग्जाम्पल्स पढ़ने हैं, तो और एग्जाम्पल्स मैं जल्दी से दिखा देता हूँ, दो मिनट के अंदर ही आप। तो हम लोग अब बढ़ते हैं पानी। पानी के एग्जाम्पल में हम बोलेंगे तो पानी यह है अच्छा पानी है, अच्छी पानी तो नहीं बोलेंगे, अच्छा पानी यानी पानी जो हमारा होगा वो होगा पुल्लिंग में, पी बना देता हूँ। दही, अब दही किस में आएगा, दही भी आएगा पुल्लिंग में। आप बोलो मेरा दही या मेरी दही, अच्छा दही या अच्छी दही, तो अच्छा और मेरा सूट कर रहा है इसलिए पुल्लिंग, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, सुशील, ज्येष्ठ और घी, ठीक है भैया। तो सुशील, सुशील तो वैसे भी लड़कों का नाम होता है, या फिर हम ऐसे भी बोलेंगे कि मेरा सुशील या मेरी सुशील, तो मेरा सुशील ज़्यादा अच्छा हो रहा है। अच्छी सुशील या अच्छा सुशील, तब भी अच्छा सुशील आ रहा है। और लड़कों का नाम भी होता है सुशील, आपको पता होगा, लड़कियों का नाम तो सुशीला आता है, उसको हम छोड़ देते हैं, सुशील लड़कों का नाम भी होता है। तो कई तरीक़ों से आप जाएंगे, इसमें आपको पुल्लिंग ही देखने को मिलेगा। अब ज्येष्ठ, ज्येष्ठ का आप अर्थ भी निकाल लो तो वो होता है बड़ा, ठीक। अब मेरा ज्येष्ठ या मेरी ज्येष्ठ, तो ज्येष्ठ तो वैसे भी पुल्लिंग है क्योंकि इसका अर्थ है बड़ा, बड़ी नहीं, ठीक। तो यहाँ भी हम पुल्लिंग लगा देंगे। अब घी शब्द कैसा है भैया? घी भी हमारा पुल्लिंग में आ जाएगा, चलो ठीक। इसके बाद हम लोग और बढ़ें, कुछ एग्जाम्पल्स हों तो लास्ट एग्जाम्पल चल रहे हैं बच्चों, जल्दी से देख लो। लास्ट एग्जाम्पल, बस इतने ही एग्जाम्पल बचे हैं, पांच एग्जाम्पल, चार पांच एग्जाम्पल में हम लोग देख के और समझेंगे स्त्रीलिंग पुल्लिंग को। जल्दी से बताइए अगला एग्जाम्पल, भीड़। अच्छा भीड़, अच्छी भीड़, तो हम बोलेंगे कि भीड़ तो बहुत अच्छी है, उनने बहुत अच्छी भीड़ इकट्ठी कर रखी है, स्त्रीलिंग ठोक दो। संघ, संघ मतलब, मतलब एक झुंड होता है, तो संघ बोलेंगे कि ये बहुत बड़ा संघ है या बहुत बड़ी संघ है, बड़ा बोलेंगे ना, तो हम इसको भी पुल्लिंग में लेके आएंगे, ठीक है। दल, अगला एग्जाम्पल होना चाहिए था दल, सभा और झुंड। दल क्या होगा? अच्छा दल, अच्छी दल, अच्छा समझ में आ रहा है। मेरा दल है कि मेरी दल है, मेरा दल समझ में आ रहा है, पुल्लिंग ठोक दो। सभा, अच्छा सभा कि अच्छी सभा, मेरा सभा या मेरी सभा, तो मेरी और अच्छी दोनों सूट कर रहे हैं इस पे, तो फिर हम स्त्रीलिंग बोल देंगे इसको, ठीक है। अब जल्दी से आगे बढ़ते हैं लास्ट एग्जाम्पल की तरफ, झुंड। अब बोलेंगे मेरा झुंड, मेरी झुंड, उसका झुंड, इसकी झुंड है, अच्छा झुंड, अच्छी झुंड, बड़ा झुंड, बड़ी झुंड। तो इसमें सब में अच्छा झुंड है, बड़ा झुंड है, मेरा झुंड है, उसका झुंड है, तो फिर यहाँ पे सब में पुल्लिंग ही जिक्र, पुल्लिंग का जिक्र हो रहा है। तो मुझे लगता है दोस्तों कि मैंने आपको इतने सारे एग्जाम्पल्स करा दिए, अब आपको कोई भी स्त्रीलिंग और पुल्लिंग से, स्त्रीलिंग या पुल्लिंग शब्द आ जाए आपको दिक्कत नहीं होने वाली बच्चों। तो आप अब जाके जितने भी स्त्रीलिंग और पुल्लिंग से रिलेटेड एग्जाम्पल्स थे जो पेपर में हमेशा पूछे जाते हैं, तो मैंने आपको वो पढ़ा दिए हैं। अच्छे से आप लोग इस वीडियो को देखिए, समझ में आया हो तो कमेंट करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब भी करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी करिए, ठीक है बच्चों। अब ज़्यादा वीडियो को मैं बड़ा नहीं बनाऊंगा। तो आज का टॉपिक हमारा लिंग अब ख़त्म होता है। मैं जल्दी ही आपके पास आऊँगा, लौटूंगा नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया हिंदी से रिलेटेड वर्णमाला, वर्णमाला या फिर कुछ सघोष अघोष व्यंजन या फिर महाप्राण अल्पप्राण कुछ भी मैं पढ़ा दूंगा जल्दी से जल्दी, जो भी छोटा से छोटा टॉपिक होगा कवर करा दूंगा आपका। समास, संधि, अभी सब कुछ होने वाला है, उपसर्ग, प्रत्यय, ये सब हमारे वीडियोस में आने वाले हैं शॉर्ट ट्रिक्स के साथ। जैसे आज मैंने अच्छी मेरा मेरी अच्छा अच्छी करके ट्रिक बनाई, तो आप लोग नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें और बने रहें चैनल के साथ, और इस वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। लेकिन तभी अगर अच्छा लगा हो तो आपको लाइक ज़रूर करिएगा, बनता है दोस्तों इतना तो मेरे लिए भी, अगर मैं आपके लिए मेहनत करके ला रहा हूँ तो लाइक कमेंट और शेयर करना ना भूलें वीडियो को, और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो मैं प्रतीक द्विवेदी आपका टीचर आपसे अब विदा लेता हूँ, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। ओके बच्चों, तब तक के लिए गुड बाय।